यूपी के सीएम योगी अधितिनात के हर फैसले, हर बयान की नसर भारत में, बल्कि विदेशों में भी जम कर सराहना की जाती है। खास कर योगी मॉडल के आजकल सभी राजियों में खूब डिमांड है। वहीं योगी की करिश्माई शक्सियत से पडोसी मुल्क पाकिस्तान भी नहीं बच पाया है। वहाँ भी योगी के चाने वालों की कोई कमी नहीं है। बरबादी के मुहाने पर खड़े पाकिस्तान की जनता, आज योगी जैसे सरकार अपने यहां चाहती है। लेकिन वह बिचारे करें भी तो क्या करें। उनकी चल भी तो नहीं रही है न। इसलिए अपनी सरकार को कोसने के लिए वो हर मुद्दे पर योगी का एक्जामपल देते नहीं ठकते। इसी तरह का एक बयान सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है। जिसमें एक पाकिस्तानी, सीएम योगी और उनकी शक्सियत की तारीफें करता नहीं ठक रहा। नमस्कार आप देख रहे हैं श्रेश्च भारत और आपके साथ मैं हूं मुक्ता सेंग। एक वक्त था जब उत्तर प्रदेश में आतंग का बोल बाला था। अपराधियों के नाम पर पुलिस प्रशासन की हालत खराब होती थी। लेकिन 2017 में हुए सत्ता परिवर्तन के साथ ही यहां के आब वो हवा पूरी तरह से बदल गई है। इस वक्त आलम ये है कि पुलिस के डर से अपराधी यूपी छोड़ने को मजबूर है। ये सब मुम्किन हो पाया है यूपी के सीम योगी आदितिनात की वज़े से। यूपी में जिस तरह तेजी के साथ अपराध और अपराधियों का सफाया हुआ है, उसकी वज़े से देशी नहीं दुनिया भर में योगी मॉडल की चर्चा हो रही है। उनकी इमानदारी की चर्चा हो रही है। पाकिस्तान की जनता को बेहत पसंदा रहा है। और वो योगी बाबा की तारीफ करते हुए नहीं ठक रहे हैं। ये पाकिस्तानी कह रहा है कि मैं यूट्यूब पर एक विडियो देख रहा था जिसमें एक रिपोर्टर यूपी के सी-म योगी से पूछता है कि आपकी बहन बहुत गरीब है और आप सी-म है तो आप उनके लिए कुछ करते क्यों नहीं। इस पर यूगी ने जवाब दिया और कहा कि यूपी की जनता में सभी मेरे भाई बहन और बच्चे हैं। मैं एक बहन को देखूं या पूरे स्टेट के भाई बहन और बच्चों को देखूं। और यही वज़े है कि आज पूरे देश में यूपी मॉडल अपनाने की मांग की जा रही है। और अपने इन ही कारनामों की वज़े से अब पाकिस्तान में भी योगी अदितिनाद छा गए हैं। तो फिलाल की इस खबर में बस इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रह ये शेश्ट भारत।